हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। इस वीडियो में हम SIMPLIFICATION के और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। BODMAS, bracket of divide, multiply, subtract. बचपन में हम लोगों ने सीखा है, इस पे अभी ssc में बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं और क्वेश्चन का लेवल भी काफ़ी अच्छा आता है। और इस तरह के क्वेश्चन में सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, हमारे गलती होने के चांसेस भी बहुत रहते हैं। हम क्वेश्चन को सोल्व कर लेते हैं, चेक करते हैं, फाइनली ऑप्शन में ऑप्शन मिलता ही नहीं है जो हमारा आंसर निकलता है, और फिर बहुत दिक्कतें बन जाती हैं हमारे पास। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस को कैसे सोल्व करना है, कम से कम टाइम में कौन-कौन से ऑपरेशंस आपको परफॉर्म करने हैं और क्या सही तरीका होता है क्वेश्चन को सोल्व करने का, वो मैं बताऊंगा, जिससे कि आप एग्जाम में गलती ना करो। देखो, गलती होने के चांसेस इसमें रहेंगे थोड़े बहुत, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि मैक्सिमम गलतियों को हम हटा पाएँ और कम से कम गलतियां हों इस तरह के क्वेश्चंस में। और ये भी बताऊंगा किस तरह के क्वेश्चंस को आपको एग्जाम में स्टार्टिंग में अटेम्प्ट करना है और इसमें कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जिन्हें आपको लास्ट के लिए ही छोड़ना है, बीच में नहीं करना। क्योंकि कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होते हैं जो बेसिक से अगर आप करोगे ना एग्जाम के बीच में दो से तीन मिनट लेने ही लेने हैं, चाहे आपने कितनी भी ट्रिक्स पढ़ रखी है, चाहे आपकी कैलकुलेशन कितनी भी फास्ट है, दो से तीन मिनट लेंगे लेंगे अगर आप उसे सही तरीके से अटैम्प्ट करना चाहते हो। तो सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में, तो पूरी वीडियो बिल्कुल ध्यान से देखना, कोई भी पार्ट आप मिस मत करना। ठीक, शुरू करें। BODMAS होता क्या है? ब्रैकेट, ब्रैकेट मतलब ये वाला ब्रैकेट हो सकता है आपके पास, ये वाला ब्रैकेट हो सकता है आपके पास, ये वाला ब्रैकेट हो सकता है। कोई भी ब्रैकेट अगर आप यूज कर रहे हो उसे हम कहते हैं ब्रैकेट। इसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा होती है, सबसे पहले हम ब्रैकेट सोल्व करते हैं, उसके बाद आता है हमारे पास ऑफ। ऑफ क्या होता है? एक तरह का मल्टीप्लीकेशन ही होता है, है तो ये मल्टीप्लाई, लेकिन इसकी प्रेफरेंस ज़्यादा है किससे? डिवाइड से। तो अगर हम बात करेंगे ऑफ ऑपरेटर को हम ज़्यादा जल्दी सोल्व करते हैं। से मेरे पास है seven plus three of five divided by five, तो इसमें हम ऑफ को पहले सोल्व करेंगे, तो मैं कहूँगा थ्री ऑफ फाइव कितना होगा फिफ्टीन, और इसे मैं फाइव से डिवाइड करूँगा और मेरे पास सेवन प्लस, तो आंसर आएगा सेवन प्लस थ्री टेन। क्या ये चीज़ क्लियर हुई? ऑफ का मतलब क्या है? मल्टीप्लाई, राइट। लेकिन हम इसे पहले सोल्व करते हैं डिवीजन से। आगे बात करते हैं हमारे पास फिर आता है डिवाइड, फिर मल्टीप्लाई, फिर ऐड और सब्ट्रैक्ट, आपको पता ही है। ठीक है, प्रायोरिटी हमारी ऐसे चलेगी। और एक रूल ये भी होता है, हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं। अभी क्वेश्चन देखेंगे, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी एक एक करके। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन में हमें क्या दे रखा है, two divided by four into eight of nine minus four. इसका आंसर क्या होगा? सभी लोगों को क्या करना है, मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा रुकूंगा नहीं, लेकिन आप लोगों को वीडियो को पॉज करके खुद ट्राई करके देखना है और फिर चेक करना है कि हमारा और आपका और मेरा आंसर सेम आ रहा है या अलग आ रहा है। ठीक, तो स्टार्ट करते हैं। मैंने कहा मेरे पास है टू डिवाइडेड बाय फोर, अच्छा यहाँ पे फिर इंटू में एट है और ऑफ है नाइन और माइनस में फोर है। प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा किसकी है इन सभी ऑपरेटर्स में? क्या मैं कह सकता हूँ ऑफ की प्रायोरिटी मेरे पास सबसे ज़्यादा है? तो जिसकी प्रायोरिटी ज़्यादा हो उसके आगे ब्रैकेट लगा दिया और ऑफ की जगह लिख दिया मल्टीप्लाई। क्या मैं इसे लिख सकता हूँ two divided by four into में Eight into nine minus four, क्या यही हो जाएगा मेरे पास, राइट। अब मैं सोल्व कैसे करूंगा, मुझे पता है यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन का साइन है, यहाँ पे डिवीजन का साइन है, तो पहले डिवीजन सोल्व किया जाएगा। तो टू बाई फोर क्या आ जाएगा मेरे पास, क्या ये वन बाई टू बन जाएगा, और फिर इंटू में एट नाइन का कितना हो जाएगा, क्या मेरे पास यहाँ पे सेवेंटी टू आ जाएगा और यहाँ पे माइनस फोर हो जाएगा। क्या ये इक्वेशन सोल्व हो गई? अच्छा, जो माइनस या प्लस होता है ना, इसमें सेपरेटर कहता हूँ, इस वाले पार्ट को आप अलग कर सकते हो। कोई लंबी इक्वेशन बनेगी तो माइनस प्लस से हम सेपरेट करके थ्री छोटे छोटे पार्ट में स्प्लिट कर देंगे अपने एक्सप्रेशन को और सोल्व कर लेंगे। अभी मैं दिखाऊंगा कैसे। तो मैंने कहा ये बहत्तर को दो से भाग दूंगा तो ये मेरे पास आ जाएगा छत्तीस माइनस चार और ये आ जाएगा मेरे पास बत्तीस। ये मेरा इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा, ठीक है। इस तरीके से करोगे कभी गलती नहीं करोगे। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, ठीक। जहाँ पे आप कंफ्यूज होते हो वो चीज़ें भी बताऊंगा मैं आपको, चलते रहो अभी धीरे धीरे मेरे साथ। अच्छा, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है, two divided by two divided by two divided by two, इसे सोल्व करके क्या आंसर आएंगे, सभी लोग निकाल के रखो अपने पास, फिर मेरा आंसर देखना, ठीक। अच्छा, मैंने कहा टू को मुझे दो से भाग देना है। रूल क्या कहता है, रूल क्या कहता है कि अगर सेम ऑपरेटर हो ना हमारे पास, तीनों जगह सेम ऑपरेटर है, तो हम लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे, लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे, तो कर लेते हैं मूव। मैंने कहा सबसे पहले two divided by two solve किया जाएगा, उसके बाद फिर ये वाला और ये वाला पार्ट सोल्व किया जाएगा, उसके बाद ये वाला और ये वाला पार्ट सोल्व किया जाएगा। क्या इस तरह से ब्रैकेट लगा सकता हूँ? बिल्कुल लगा सकता हूँ। मैंने कहा टू डिवाइडेड बाई टू क्या देगा, वन देगा। फिर मेरे पास वन डिवाइडेड बाई टू आया तो ये वन बाई टू आया, ठीक। ये सेकंड वाला ब्रैकेट भी मैंने सोल्व कर लिया। उसके बाद मैं थर्ड ब्रैकेट पे जैसे ही पहुंचा तो ये इसका डिवाइडेड बाई टू है मेरे पास, तो डिवाइडेड बाई टू ये बचा मेरे पास, और ये क्या हो जाएगा वन बाई टू इंटू में डिवाइडेड बाई टू है तो वन बाई टू, और ये आ जाएगा मेरे पास वन बाई फोर। ये मेरा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। मैंने बिल्कुल बेसिक से बताया कि हम लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हैं, तो मैंने ब्रैकेट्स लगा दी जिससे कोई कंफ्यूजन ना हो। पहले मैंने इन दोनों को सोल्व करा तो मेरे पास आया two divided by two one, फिर मैंने डिवाइडेड बाई टू करा और फिर उसके बाद डिवाइड करना था टू से, तो मैंने ऐसे लिखा और सोल्व करके आंसर निकाल दिया। समझ आया? अब एग्जाम में हम ऐसे नहीं करेंगे, अगर सेम ऑपरेटर चल रहा है हम डायरेक्टली कर सकते हैं डिवीजन पे। क्या कर सकते हैं, देखो आपको क्या करना है, पहले वाले को तो एज इट इज लिखना है, मैंने लिखा टू, टू को एज इट इज लिखा, divided by two divided by two divided by two, सारे डिवीजन है तो आप सब जगह डिवीजन की जगह कर दो मल्टीप्लाई, और यहाँ पे टू था ना, इसका रेसिप्रोकल लिख दो। टू का रेसिप्रोकल क्या होगा मेरे पास, टू का रेसिप्रोकल होगा वन बाई टू, मैंने लिख दिया वन बाई टू, इसका रेसिप्रोकल वन बाई टू, इसका रेसिप्रोकल वन बाई टू। अब क्या आसान हो गया ये? बिल्कुल हो गया। मैंने कहा मेरा आंसर क्या आ जाएगा वन बाई फोर, खत्म। सेम आ गया आंसर, बहुत कम टाइम में हमने कर लिया, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं लगी। चलें आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास इसी टाइप का, बताओ आंसर क्या होगा। यह है three divided by three divided by three divided by three divided by two divided by two. अच्छा सोल्व करेंगे तो मैंने कहा ये पहले पार्ट को तो एज इट इज रखो थ्री, सारे डिवाइड हैं तो मल्टीप्लाई कर दो, और यहाँ पे क्या करेंगे हम, ये थ्री है तो इसका रेसिप्रोकल कर देंगे डिवीजन में, तो ये मेरे पास आ जाएगा वन बाई थ्री, फिर थ्री है वन बाई थ्री, फिर थ्री है वन बाई थ्री, फिर टू है वन बाई टू और फिर टू है वन बाई टू। खत्म क्वेश्चन। थ्री से थ्री कैंसिल, तीन तीन नौ, दो दूनी चार, नौ चौक कितना हो जाएगा मेरे पास छत्तीस, एक बाई छत्तीस मेरा इस क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा, खत्म क्वेश्चन। ठीक है, इस तरह का सिंपल क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में कंफ्यूज कर सकता है, तो ध्यान रखना सोल्व करते टाइम वन बाई थर्टी सिक्स मेरा इस क्वेश्चन का आंसर होएगा, राइट, गलती नहीं करनी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ कुछ सीखा आपने अभी तक, अभी बहुत कुछ सीखोगे। अब मेरे पास क्या है यहाँ पे, यहाँ पे मुझे दे रखा है two divided by three divided by four by nine divided by seven by three divided by twenty seven by twenty eight. हमें बताना आंसर क्या होगा। तो मैंने कहा पहले वाला as it is two by three as it is, division की जगह क्या कर देंगे मल्टीप्लाई और इनका रेसिप्रोकल लिख देंगे। इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा नौ बाई चार, फिर इंटू में सात बाई तीन का रेसिप्रोकल तीन बाई सात हो जाएगा, और अट्ठाईस सत्ताईस बाई अट्ठाईस का रेसिप्रोकल अट्ठाईस बाई सत्ताईस सत्ताईस हो जाएगा। क्या हो गया, सात से काटूंगा तो ये आ जाएगा चार, चार से ये कैंसिल, तीन से काटूंगा ये आ जाएगा नौ, नौ से ये कैंसिल, आंसर क्या बचेगा टू बाई थ्री। क्वेश्चन खत्म हो गया, ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट हो जाएगा। क्लियर, चलें आगे। अब मेरे पास ये वाला क्वेश्चन है two by three divided by four by nine plus seven by three divided by twenty eight by nine, हमें बताना सोल्व करके क्या आंसर होगा। अच्छा एक चीज़ बताओ मुझे, क्या ये प्लस है और इसकी प्रायोरिटी ज़्यादा है तो मैं सेपरेटर मान सकता हूँ, प्लस या माइनस को हम जनरली सेपरेटर मानते हैं। क्या मैं इस वाले पार्ट को इंडिविजुअली सोल्व कर लूँ, इस वाले पार्ट को इंडिविजुअली सोल्व कर लूँ और इन दोनों को ऐड करके मैं अपना आंसर बता सकता हूँ? बिल्कुल बता सकता हूँ। अच्छा टू बाई थ्री को अगर मैं सोल्व करूंगा तो ये मैं क्या, मेरे पास क्या होगा टू बाई थ्री इंटू में इसका रेसिप्रोकल करूंगा फोर बाई नाइन का तो नाइन बाई फोर आएगा। इसे सोल्व करके मैं निकालूंगा, यहाँ पे ये थ्री आ जाएगा, यहाँ पे टू आ जाएगा और आंसर बचेगा थ्री बाई टू। एक तरीका तो ये हो गया, लेकिन एग्जामिनेशन में मुझे रेसिप्रोकल करना फिर काटना, इसमें टाइम लग रहा है, लिखना पड़ रहा है। क्या मैं इसे बिना लिखे बिना काटे भी कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। मैंने लिखा यहाँ पे टू बाई थ्री, ध्यान से समझना, यहाँ पे लिखा फोर बाई नाइन। अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे डायरेक्टली पैरेलली काटो सामने वाली टर्म को, दो टर्म्स होंगी तभी ये यूज करना, बाकी वरना गलती कर जाओगे। मैंने कहा ये टू बाई टू है, टू बाई थ्री है, ये फोर बाई नाइन है, टू से काटूंगा ये टू आ गया, थ्री से काटूंगा ये थ्री आ गया। अच्छा अब हमें जो ऑपरेशन लगाना है ना, ऐसा फाइनल जो आंसर आएगा, ये वाला मल्टीप्लाई इधर करना है मैंने, ये वाला मल्टीप्लाई इधर करना है, यही तो कर रहे थे हम। यहाँ पे टू इंटू नाइन हो गया था, ये नाइन को इधर मल्टीप्लाई कर दिया था, ये थ्री है, फोर इधर आके मल्टीप्लाई हो गया, तो यही करा था हमने, तो मैं वही कह रहा हूँ। अब सोल्व हो गया, टू बाई थ्री आया, मेरे पास बचा one divided by two by three, ये इधर मल्टीप्लाई करो, ये इधर मल्टीप्लाई करो, आंसर आ जाएगा थ्री बाई टू। समझ आया? कुछ स्टेप्स बच गए हमारे। यहाँ पे डायरेक्टली मैं सोल्व करूंगा इसे, तो मैंने कहा ये तीन आएगा, ये दो आएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा तो थ्री बाई टू मेरे पास बचेगा। सिमिलरली यहाँ पे सात बाई तीन है, प्लस का साइन है, सात बाई तीन अट्ठाईस बाई नौ, सात से काटूंगा ये चार आ जाएगा, इससे काटूंगा ये तीन आ जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा ये इधर ये इधर, तो तीन बाई चार मेरे पास यहाँ पे बचेगा। एलसीएम ले लूंगा, चार आ जाएगा, तीन दूनी छः और यहाँ पे तीन, और ये नौ बाई चार मेरा इस क्वेश्चन का आंसर बचेगा या नहीं बचेगा। क्वेश्चन खत्म, ऑप्शन नंबर बी करें।
क्लियर है सभी लोगों को, सब कुछ समझ आ रहा है? ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। अब मेरे पास आ गया ये two divided by three divided by two two by three divided by nine by fourteen of seven by three divided by twenty eight by nine. बताना आंसर क्या होगा। अच्छा, मैंने कहा यहाँ पे प्रायोरिटी किसकी ज़्यादा होगी, क्या ऑफ की प्रायोरिटी ज़्यादा होगी? तो क्या मैं यहाँ पे ऑफ को हटा के मल्टीप्लाई लिख दूँ और यहाँ पे ब्रैकेट लगा दूँ, ये दोनों पहले सोल्व किए जाएंगे। ठीक, तो मैंने कहा ये टू बाई थ्री है और अगर मैं डिवाइडेड बाई मेरे पास है, इसे सोल्व करूंगा क्या आएगा, सात से काटा मेरे पास दो, यहाँ से काटा मेरे पास तीन, क्या ये तीन बाई दो बचेगा मेरे पास? कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, डिवाइडेड बाय ये ट्वेंटी एट बाय नाइन है। या तो आप इसे उल्टा करके लिख लो, वरना मैंने कहा कि इन दोनों को ब्रैकेट बना लो, पहले ये दोनों सोल्व होंगे फिर ये ब्रैकेट बना लो, कैसे भी आप कर सकते हो। अगर इन दोनों को सोल्व करोगे, यहाँ पे हमारे पास क्या आएगा, आप देखोगे यहाँ पे ये टू इधर चला जाएगा, थ्री इधर आ जाएगा, तो यहाँ पे फोर बाय नाइन बचेगा। फिर four by nine divided by twenty eight by nine होगा, तो हम सोल्व करके निकाल सकते हैं। वरना अगर मैं बेसिक से करूँ, जो मैंने अभी बताया था, दो डिवीजन के ऑपरेटर हैं, तो उसमें हम क्या करते थे, हम सेकंड वाली टर्म का रेसिप्रोकल कर देते थे। तो मैंने कहा इसे मैं टू बाई थ्री इंटू में यहाँ पे मेरे पास क्या आ जाएगा, रेसिप्रोकल करके टू बाई थ्री, और इसका रेसिप्रोकल करूंगा तो मेरे पास नाइन बाई ट्वेंटी एट आ जाएगा या नहीं आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। सोल्व करेंगे, नौ से नौ कैंसिल, यहाँ पे चार से काटूंगा मैं अट्ठाईस को तो कितना आ जाएगा सात, एक बाय सात मेरा इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर आ जाएगा। क्या ये चीज़ भी सभी लोगों को समझ आ गई? बढ़े आगे, देखो कंफ्यूज नहीं होना, क्वेश्चन एग्जामिनर कैसे भी बना सकता है, ये बहुत सिंपल क्वेश्चन, एग्जाम में मुश्किल क्वेश्चन भी आते हैं। ये आपका ssc cgl 2018 tier 1 का क्वेश्चन है, आपको सोल्व करके बताना है इसका आंसर क्या हुआ। अच्छा, सोल्व करने की अप्रोच क्या रहेगी, मेरे पास ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन दे रखा है। सबसे पहले मैं सेपरेट करूंगा, सेपरेटर क्या है, प्लस, यहाँ से देखा मैंने प्लस माइनस को ढूंढा, प्लस यहाँ पे आया तो ये वाला पार्ट मैं अलग सोल्व करूंगा, ये प्लस आ गया यहाँ पे, ये चल रहा है यहाँ तक, यहाँ पे फिर आ गया माइनस, ये वाला पार्ट अलग चल रहा है और यहाँ से मेरे पास ये पार्ट अलग चल रहा है। अब मैंने तीन पार्ट में इसे स्प्लिट कर दिया, तीनों पार्ट का अलग अलग करके आंसर बताना है। अच्छा, क्या ये वाला सोल्व करना मेरे पास आसान है? ये फाइव इंटू फाइव है, फाइव ऑफ फाइव, यहाँ पे ब्रैकेट लगा सकता हूँ, यहाँ पे इंटू लिख सकता हूँ, क्या इसे सोल्व कर सकता हूँ मैं आसानी से? अब फाइव डिवीजन पहले परफॉर्म होगा, मल्टीप्लीकेशन बाद में, तो ये five divided by five of five है तो मतलब फाइव इंटू फाइव होगा और इंटू में टू हो जाएगा मेरे पास। फाइव से फाइव कैंसिल ही आ जाएगा मेरे पास टू बाई फाइव, फिर प्लस का साइन है मेरे पास। आगे अगर मैं सोल्व करूंगा यहाँ पे टू ऑफ टू है, टू ऑफ टू कितना हो जाएगा मेरे पास, टू बाई फोर हो जाएगा। डिवीजन पहले परफॉर्म करेंगे, मल्टीप्लीकेशन बाद में, तो two by two into two into five, ठीक। अगर मैं आगे बढ़ूंगा माइनस, ये फाइव माइनस टू तो थ्री दे देगा, डिवीजन पहले परफॉर्म होगा थ्री बाई सिक्स और फिर इंटू होगा टू। क्या समझ आ रहा है सभी लोगों को सब कुछ? बहुत बढ़िया। ये मेरे पास फाइव बाई टू हो जाएगा, ये फाइव बाई टू हुआ, यहाँ पे कैंसिल हो जाएगा मेरा पूरा का पूरा वन बचेगा माइनस वन। सोल्व कर लो, ये मेरे पास क्या आ जाएगा, एलसीएम ले लिया मैंने, ले लिया टेन, ये पाँच है, यहाँ पे दो दूनी चार हो जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस हो जाएगा और यहाँ पे एक इंटू दस दस हो जाएगा, ठीक। तो ये उनतीस माइनस दस, उन्नीस बाई दस मेरा आंसर आ जाएगा। ऑप्शन नंबर मेरा सी करेक्ट हो जाएगा इस क्वेश्चन में। चलें आगे, अब ये भी cgl 2019 टीयर 2018 tier 1 का क्वेश्चन है आपका। इसमें क्या करा, प्लस माइनस के साइन कम है, अंदर इस ब्रैकेट के अंदर है, एक तो आपको ये वाला पार्ट दे रखा है, फिर डिवीजन में फिर ये वाला पार्ट दे रखा है, सोल्व करके बताना आपको आंसर क्या आएगा। अच्छा कैसे करेंगे, ये मेरे पास two into three divided by two of two into three into two, बड़ा लंबा सा है, गलती होने के चांसेस बढ़ गए। अच्छा मैं इस वाले पार्ट को देखूं तो यहाँ पे प्रायोरिटी कैसे सेट की जाएगी, ये टू ऑफ थ्री है, क्या मैं यहाँ पे ब्रैकेट लगा सकता हूँ फिलहाल, और मैंने यहाँ पे इंटू लिख दिया, यहाँ तक कोई गलती की उम्मीद नहीं। अच्छा अगर हम आगे बात करेंगे, मेरे पास यहाँ पे थ्री डिवाइडेड बाई टू है, यहाँ पे इंटू है, फिर यहाँ पे डिवीजन है, तो क्या कह सकता हूँ मैं, टू डिवाइडेड बाई समथिंग है यहाँ पे, तो डिवीजन यहाँ पे अब बाकी सारे ऑपरेशंस में इसे मैंने सोल्व कर लिया तो मेरे पास सिक्स बन जाएगा। मैं इसे two into three divided by six into में टू डिवाइडेड बाई और एक ब्रैकेट है मेरे पास ऐसा दे रखा है। अब यहाँ पे प्रायोरिटी किसकी ज़्यादा होगी, क्या डिवीजन की प्रायोरिटी ज़्यादा होगी, यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन है, डिवीजन मल्टीप्लीकेशन डिवीजन, तो डिवीजन वाला ऑपरेशन हम पहले परफॉर्म करेंगे। तो ये टू बाई थ्री, तो टू इंटू में मैं थ्री बाई सिक्स लिख सकता हूँ और इंटू में मैं लिखूंगा टू, और यहाँ पे डिवीजन का ऑपरेशन है मेरे पास डिवाइडेड बाय, तो डिवाइजन वाला मैं यहाँ पे साथ के साथ लिख दूंगा, ये मेरे पास आ जाएगा four plus four into four divided by four O four minus four divided by four into four, क्या यही बचा? क्लियर। अच्छा अगर मैं सोल्व करूंगा इसे, क्या पूरा मेरे पास अब यही बना, अब तो इसमें कोई चेंज नहीं आने वाला, क्या यही रहेगा? बिल्कुल रहेगा। अच्छा अगर मैं सोल्व करूंगा ये मेरे पास वन बाई टू दे देगा और मैं टू से कैंसिल करूंगा तो ये मेरे पास टू बचेगा, ठीक है। यहाँ पे बचा टू और डिवाइडेड बाई ये मेरा पास पूरा का पूरा पार्ट है। अब यहाँ पे अगेन सोल्व करने के लिए मैं सेपरेटर्स का यूज कर सकता हूँ। देखो मैं स्टेप जो बता रहा हूँ थोड़े लंबे हो सकते हैं, लेकिन एग्जाम में गलती नहीं करोगे, क्योंकि एग्जाम में सोल्व करा तीन मिनट लगाई इस क्वेश्चन में सोल्व करने के लिए, वैसे ही बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग क्वेश्चन है। तीन मिनट लगाने के बाद आप आंसर जो आ रहा है उसके अलग कोई आंसर मार्क करके आ जाओ तो गलत हो जाएगा। अब मैं इसे सोल्व कर रहा हूँ, देखो ये प्लस का सेपरेटर है तो मैंने इसे फोर को अलग कर लिया। अब यहाँ पे four into four divided by four of four है, इसे अलग कर लिया मैंने। ये माइनस का सेपरेटर है, इसे अलग कर लिया। क्या ऐसा कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो डिवाइडेड बाय मेरे पास बचा फोर प्लस, अच्छा four into four divided by four of four, priority किसकी ज़्यादा है? ऑफ की ज़्यादा है। यहाँ पे सोल्व करा मैंने, फोर इंटू फोर बचेगा, फोर डिवाइडेड बाय फोर। अच्छा लिखना चाहो लिख लो, नहीं लिखोगे तब भी ये चीज़ क्लियर होती है हमारे लिए, थोड़ी स्पीड बढ़ाओगे, थोड़ी प्रैक्टिस करोगे तो आप कर सकते हो directly. Four divided by four into four है तो ये मेरे पास फोर बाई सिक्सटीन आएगा और यही बचेगा मेरे पास, राइट। तो सोल्व करोगे सिक्सटीन बाई सिक्सटीन, ये आ जाएगा वन। फिर यहाँ पे माइनस का साइन है, ये अलग आ गया मेरे पास। चार डिवाइडेड बाई चार एक देगा इंटू चार, तो यहाँ पे आ जाएगा मेरे पास चार, ठीक। तो यहाँ पे मेरे पास two divided by four plus one minus four, क्या बचेगा? Five minus four one, answer आ जाएगा टू। टू मेरा इस क्वेश्चन का final answer, option number D correct. इस तरह के क्वेश्चन को अगर ऐसी भी कैलकुलेशन दिख रही है लास्ट के लिए छोड़ो, क्योंकि दो मिनट लग सकती हैं अगर कर रहे हो, बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस आपने पहले नहीं करी और आंसर गलत आने के चांसेस भी रहते हैं, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप आपको चलना पड़ेगा, तभी आप सही आंसर पे पहुंचोगे, वरना गलती कर जाओगे। चलें आगे।
अब ऐसे ही हमारे पास एक और क्वेश्चन है ये वाला, ये भी आपके एग्जाम में पूछा गया है, C P O 2019 tier 1 का क्वेश्चन है जहाँ तक मुझे याद है, ठीक है। रिसेंटली पूछे जा रहे हैं, पहले इतने मुश्किल नहीं पूछे थे, टीसीएस के आने के बाद ही ये पैटर्न स्टार्ट हुआ SIMPLIFICATION का। अच्छा सोल्व करेंगे तो यहाँ पे कुछ चीज़ें हमारे लिए आसान बना रखी हैं, ब्रैकेट्स खुद ही लगा रखे हैं, तो करने में कुछ नहीं जा रहा। दो सात बाय आठ है, सोलह और सात कितना हो जाएगा मेरे पास, सोल्व समझा देता हूँ ये भी कैसे सोल्व करते हैं। टू एट बाई सेवन का मतलब क्या होता है, eight into two plus seven divided by eight, ठीक है। तो ये मेरे पास सोलह जमा सात तेईस बाय आठ ही आएगा, ठीक। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया तेईस बाय आठ, डिवीजन है, ब्रैकेट वाला पहले सोल्व किया जाएगा। अच्छा यहाँ पे फिर डिवीजन है मेरे पास और यहाँ पे ऑफ है, तो पहले किसे सोल्व करेंगे, ऑफ वाले पार्ट को सोल्व करेंगे। और ये मेरे पास two by seven of two one by three है, तो इसे मैं सोल्व करूंगा तो टू बाई सेवन, और यहाँ पे अगर मैं ब्रैकेट लगा ही देता हूँ थ्री फाइव बाई सिक्स है, तो इसे सिक्सटीन और five twenty three, twenty three by six लिख सकता हूँ। और यहाँ पे डिवीजन का साइन है, यहाँ पे ब्रैकेट लगा दिया मैंने two by seven of two one by three क्या होगा, या सिक्स और एक सेवन, सात बाई तीन होगा मेरे पास, इंटू में मैंने लिखा सात बाई तीन, क्या यही है, दो से दो कट गया, मेरे पास दो बाई तीन बचा। अच्छा दो बाई तीन यहाँ पे मैंने ब्रैकेट, इस वाले ब्रैकेट को क्या करा, ऑफ कर दिया, जो मेरा ये वाला ब्रैकेट स्टार्ट हुआ था। ये दो बाई तीन है, दो बाई तीन को अगर मैं सोल्व करूंगा यहाँ पे twenty three divided by six divided by two by three है, तो यहाँ पे थ्री से ये काट सकता हूँ मैं, बिल्कुल बिल्कुल कट जाएगा। ये मेरे पास क्या बचेगा, क्या ये मुझे टू दे देगा, और अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूंगा ये टू भी इधर चला जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ ये मेरे पास ट्वेंटी थ्री बाई एट है, डिवीजन में क्या बचेगा, twenty three divided by four, clear. इसके बाद इंटू में कुछ है, उसके बाद मेरे पास ये वाला ब्रैकेट है, ये वाला ब्रैकेट सोल्व करूंगा तो कितना आएगा मेरे पास, पहले ऑफ वाला सोल्व किया जाएगा, इसके अंदर ब्रैकेट है तो ऑफ वाला मैंने पहले सोल्व करना है। सात दूनी चौदह और छः बीस, बीस बाई सात है, ये कितना हो जाएगा बीस और इक्कीस बाई पाँच divided by two by three है, ठीक है, divided by two by three है तो इंटू में डायरेक्टली लिख सकते हो आप, थ्री बाई टू हो जाएगा। और यहाँ पे सोल्व करूंगा मैं, आगे बढ़ूंगा तो ये फाइव बाई नाइन है तो five by nine as it is लिख दूँ, क्लियर, ठीक। तो मैंने यहाँ पे काटना स्टार्ट करा, मैंने पूरा ही सिंप्लीफाई कर लिया ये वाला पार्ट। अगर हम यहाँ पे सोल्व करेंगे तो मेरे पास यहाँ से काटा ये तीन बचा, तीन तिया नौ, यहाँ से ये कैंसिल हो जाएगा, पाँच से काटूंगा तो ये पाँच कट गया मेरे पास, दो से काटूंगा तो ये बचेगा दस, ठीक है, दस बचा ये पूरा सोल्व करने के बाद दस। अच्छा क्या डिवीजन पहले परफॉर्म किया जाएगा? बिल्कुल किया जाएगा। ये वाला पार्ट हटा दो, ये अलग चल रहा था, ठीक। डिवीजन पहले परफॉर्म किया जाएगा, इसे सोल्व करूंगा तो मैंने कहा तेईस से तेईस कैंसिल हो जाएगा मेरे पास, और चार से काटूंगा तो दो बचेगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ये वाला इधर ये वाला इधर, तो क्या बचा कि आपके पास वन बाई टू ही बचा, और यहाँ पे इंटू टेन आंसर आ जाएगा फाइव। क्वेश्चन खत्म, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा।
क्लियर? ठीक, तो गलती नहीं करनी, बस गलती नहीं करोगे तो आंसर आ जाएगा। लेकिन ये टाइम कंज्यूमिंग तो है, दो मिनट ले जाएगा, एक से दो मिनट ले जाएगा, ट्राई करके देखना, इतना टाइम इस तरह के क्वेश्चंस ले जाते हैं। और अगर वैल्यू डिफरेंट हुई, कुछ और ऑपरेटर डाल दिए गए, कई बार ऐसे भी क्वेश्चंस थे जिसमें डिनोमिनेटर में ही न्यूमरेटर में ऐसा, डिनोमिनेटर में भी इतनी टर्म, तो दो से तीन मिनट लगेंगे एग्जाम में, कहाँ इतना टाइम होता है। लास्ट के लिए छोड़ना, टाइम मिल गया तो करना, वरना छोड़ देना। अब ये वाला C P O 2019 tier 1 का ही है, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है आपके एग्जाम में। क्या कर सकते हो आप इसे एक मिनट के अंदर? नहीं कर सकते। पहले ये वाला सिंप्लीफाई वाला पार्ट सोल्व करना है, फिर इंटू में fifteen by sixteen divided by two by three of two one by three minus this. तो मैंने कहा यहाँ पे सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये माइनस ऑपरेटर मिल गया, माइनस वाला पार्ट अलग कर दिया, इसे अलग सोल्व करना है, ठीक है। ये ऑफ है तो यहाँ पे पहले मैंने ब्रैकेट लगा दिया और यहाँ पे इंटू कर दिया, तो ये वाला पार्ट सोल्व कर लेंगे। और उसके बाद दिस इंटू दिस है, तो इंटू है, डिवीजन की प्रायोरिटी ज़्यादा होगी, तो ये वाला एक और ब्रैकेट लगा दो बड़ा। क्लियर है। अब मेरे पास तीन पार्ट बन गए, एक पार्ट ये वाला बड़ा ब्रैकेट सोल्व करना है, ये वाला ब्रैकेट सोल्व करना है, ये सोल्व करना है। Three plus four divided by three cube plus four cube, क्या ए प्लस बी अपॉन में A cube plus B cube दिख रहा है? इसका फॉर्मूला हमें पता है, या तो बेसिक से कर लो, थ्री और फोर छोटी वैल्यू है, वरना बड़ी वैल्यू होती है तो हम ऐसे करते हैं। हमें पता है ए प्लस बी अपॉन में A cube plus B cube, A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, ये ए प्लस बी है, ये होता है A plus B, A square plus B square minus A B. तो डायरेक्टली ये वाला यूज कर लोगे, ऐसे काट दोगे, ये बचेगा आपके पास, ठीक है। तो मैंने कहा यहाँ पे मुझे ये वाला पार्ट सोल्व करूंगा तो ये वाला पार्ट मुझे क्या दे देगा, यहाँ पे दे देगा मुझे वन डिवाइडेड बाई तीन स्क्वायर नौ, चार स्क्वायर सोलह माइनस तीन इंटू चार बारह, और ये दे देगा मुझे पच्चीस माइनस बारह, पच्चीस माइनस बारह कितना हो जाएगा मेरे पास, एक बाई तेरह। ठीक, चलो अब ये वाला पार्ट सोल्व कर लें, ये वाला सोल्व करना आसान है। ये मेरे पास यहाँ पे माइनस का साइन एज इट इज लिखा, fifteen by sixteen divided by, यहाँ पे ऑफ वाला पहले सोल्व करेंगे तो two by three into four one by two one by four है, तो एट प्लस वन नाइन, तो टू बाई थ्री इंटू में नाइन बाई फोर होगा। सॉल्व करोगे तीन और ये आ जाएगा दो, तीन बाई दो बचा, और ये डिवीजन का ऑपरेटर है, डिवीजन करना है तो हम यहाँ पे डायरेक्टली काट भी सकते हैं। मैंने दो से काटा तो ये आठ आ जाएगा मेरे पास, तीन से काटा तो ये पाँच आ जाएगा, तो पाँच बाई आठ बचेगा मेरे पास। ठीक, चलो ये भी सॉल्व हो गया। अब ये वाला SIMPLIFICATION वाला है। अब मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था, यहाँ पे अगर आपको टू दिख रहा है या कुछ और दिख रहा है तो बेसिक से सोल्व करना। सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैंने लिखा यहाँ पे one minus four minus two, और यहाँ पे लिखा मैंने वन प्लस, और यहाँ पे लिखा one by three plus two. यहाँ से सोल्व करना स्टार्ट करूंगा, one by three plus two कितना हो जाएगा, फाइव बाई थ्री होगा। यहाँ पे जाके इन्वर्स करूंगा तो मेरे पास थ्री बाई फाइव मिलेगा, थ्री बाई फाइव को सोल्व करूंगा यहाँ पे तो पाँच और तीन आठ, आठ बाई पाँच आएगा, तो इसमें पाँच बाई आठ लिख सकता हूँ। क्लियर, यही आएगा ना हमारे पास। ठीक, अगर मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई करूंगा, ये पाँच मेरे पास, सॉरी आठ बाई पाँच यहाँ पे आया तो यहाँ पे पाँच बाई आठ मल्टीप्लाई करूंगा तो ये मेरे पास हो जाएगा पाँच और यहाँ पे मेरे पास आ जाएगा आठ।
ये one by three plus two था यार, यहाँ पे हमने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी, one by three plus two ध्यान रखना है यहाँ पे। Three three into two six हो जाएगा और वन सेवन, ये सेवन बाई थ्री आएगा हमारे पास, ठीक है। यहाँ पे थ्री बाई सेवन, देखो ये गलती हो जाती है, इतना बड़ा क्वेश्चन है और उसमें गलती भी हो गई तो दस मिनट खराब हमारी, ठीक है, पेपर बेकार, पूरा पेपर बेकार कर सकता है ये वाला क्वेश्चन अगर हमने स्टार्टिंग में अटैम्प्ट कर दिया और उसमें गलती भी कर दी, ठीक। तो मैंने कहा यहाँ पे कितना हो जाएगा मेरे पास, सात और तीन दस बाय सात, यही होगा। और फिर अगर मैं बात करूँगा यहाँ पे चार माइनस सात बाय दस हो जाएगा मेरे पास, यहाँ से काटूंगा तो मेरे पास पाँच बचेगा, पाँच चौक बीस माइनस सात तेरह, तेरह बाय पाँच यहाँ पे बचेगा, ठीक है। देख लेना थोड़ा गंदा हो गया लेकिन समझ आ रहा है मुझे, मानता हूँ आप ग्रेजुएट्स हो, ठीक है। ये मेरे पास हो जाएगा पाँच बाय तेरह, रिवर्स करके लिखेंगे और इसे सोल्व करूँगा, तेरह माइनस पाँच कितना हो जाएगा मेरे पास, आठ हो जाएगा, आठ बाय तेरह, ये मेरे पास बचेगा आठ बाय तेरह, तो यहाँ पे आ जाएगा आठ बाय तेरह। क्लियर है ये वाला पार्ट। अच्छा, अगर मैं इसे सोल्व करूँगा, आठ से आठ कैंसिल, यहाँ पे मेरे पास बचा पाँच बाय तेरह और यहाँ पे बचा एक बाय तेरह। क्या फाइनली आंसर मेरा आ गया यहाँ पे पाँच माइनस एक चार बाय तेरह। बहुत मुश्किलों के बाद फाइनली हम अपने आंसर तक पहुँच गए, ठीक है। दिस इज द लेवल, ये मैक्सिमम लेवल, इस लेवल तक का पूछेंगे तो भी हम फाइनली लास्ट में कर पाएंगे। इससे भी मुश्किल बना दिया, सेम टर्म आपको डिनोमिनेटर में भी दे दी, तो मैं तो कहूँगा एग्जाम में करो ही मत, लास्ट में चार मिनट बची होंगी ना तो रिवीजन कर लेना, लेकिन ये वाला क्वेश्चन ट्राई मत करना, ठीक। समझ आई ये चीज़। तो इस तरह के मुश्किल क्वेश्चन परेशान करेंगे एग्जाम में, गलती होने के चांसेस भी रहेंगे, ठीक है। प्रैक्टिस करने के बाद भी गलतियां हो सकती हैं, प्रेशर होता है, प्रेशर में और ज़्यादा गलती होती है एग्जाम में, तो लास्ट के लिए छोड़ना है। बाकी मैंने सही तरीका बता दिया आपको किस तरह से इस तरह के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, ठीक। बाकी Unacademy पे चौदह सितंबर से एक नया बैच स्टार्ट हुआ है, क्रैकर्स बैच, आप इसे ज्वाइन कर सकते हो S S C C G L twenty twenty और C H S L twenty twenty examination के लिए। इंडिया के टॉप एजुकेटर्स आपको यहाँ पे पढ़ा ही रहे हैं, ठीक है। टॉप एजुकेटर्स के द्वारा सभी सब्जेक्ट्स कवर किए जाएंगे। हर सब्जेक्ट के लिए आपको Unacademy पे आठ से दस एजुकेटर मिल जाते हैं, तो जो अपना बेस्ट एजुकेटर आप चुन सकते हो, किससे पढ़ना चाहते हो उससे पढ़ सकते हो। एक एजुकेटर से पढ़ रहे हो उसका समझ नहीं आ रहा बीच में, तो दूसरे एजुकेटर से पढ़ लो बाकी टॉपिक्स, ठीक है। कई बार कुछ टॉपिक ऐसे भी हो जाते हैं कि एजुकेटर बहुत अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाता, तो वो आप देख सकते हो। सब पंद्रह सितंबर को हमारी परसेंटेज का लाइव टेस्ट है S S C C G L twenty nineteen, C H S L twenty nineteen के लिए, वो आप दे सकते हो, ठीक है। स्पेशल क्लास होगी, फ्री क्लास है, जैसे ही हमारे यहाँ पे यूट्यूब पे क्लास होती है वैसे ही फ्री क्लासेस होती हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरे प्रोफाइल का लिंक है, Unacademy ऐप इंस्टॉल करना, मेरी प्रोफाइल में जाके Shubham Jain के नाम से SSC एग्जाम्स कैटेगरी में मेरी प्रोफाइल मिलेगी, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर लेना, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोफाइल का लिंक है, वहाँ पे जाके क्लिक करोगे वहाँ से भी फॉलो कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हमारी सोलह सितंबर को भी क्लास है, उसमें भी आप पार्ट ले सकते हो, उसमें भी C H S L twenty nineteen के लिए लाइव टेस्ट होगा पूरा का पूरा एग्जाम के पैटर्न पे बेस्ड। बाकी जैसे यहाँ पे यूट्यूब पे पढ़ाता हूँ, Unacademy में भी बहुत सारी फ्री क्लासेस होती हैं जिसमें बहुत कुछ मैं आप लोगों को सिखाता हूँ। अगर आप cgl mains की तैयारी कर रहे हो, C H S L की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, तो उसमें बहुत सारी फ्री क्लासेस हैं, यहाँ से आप पूरी की पूरी अपनी तैयारी कर सकते हो, बहुत कुछ सीख सकते हो, ठीक है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चन जो एग्जाम में आ सकते हैं वो आप कवर कर सकते हो, बहुत कुछ मिलेगा यहाँ पे कंटेंट आपको, वो सारा आप देख सकते हो। ये सारी फ्री वीडियोज हैं, कैलकुलेशन की टिप्स की वीडियोज मिल जाएंगी, ठीक है।
उसके बाद ये सारी वीडियोज आपको कुछ इस तरह से दिखेंगी, मेरी प्रोफाइल में जाओगे, स्पेशल क्लासेस सर्च करोगे उसमें मिल जाएगा। Unacademy से पूरी तैयारी करने के लिए R B ten code use करना है, जिससे आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाए, ठीक है। ये कोड सभी SSC एग्जाम्स के लिए, रेलवे एग्जाम्स के लिए, बैंकिंग एग्जाम्स के लिए एप्लीकेबल है। इस कोड को अप्लाई करते ही आपको, अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो तो मैक्सिमम डिस्काउंट मिलेगा। प्लस सब्सक्रिप्शन के लिए आपको Unacademy ऐप इंस्टॉल करनी है, उसके बाद कैटेगरी सेलेक्ट करनी है SSC एग्जाम्स, फिर उसके बाद आपको सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है। सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको ऐसे पूछेगा एक महीना, तीन महीना, छः महीना, बारह महीना, चौबीस महीना। सबसे बेस्ट जो आपको लगे, अगर आप C G L twenty twenty, C H S L twenty twenty की तैयारी कर रहे हो तो बारह महीने या चौबीस महीने वाला प्लान सेलेक्ट करना है, ठीक है। कुछ प्राइस इस तरीके से होंगे, चौबीस महीने वाला तीन सौ रुपये पर महीने के हिसाब से पड़ जाएगा आपको, इतने वाला इतना। आपको कोड यूज करना R B ten, R B ten code use करते ही आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा जो भी चल रहा होगा। उसके बाद अगर आप फ्री क्लासेस देखते हो तो क्रेडिट्स भी होंगे, वो भी रिडीम कर सकते हो और सस्ता प्लान पड़ जाएगा आपको, ठीक है। तो आप Unacademy plus से अपनी पूरी तैयारी कर सकते हो अगर आप अफोर्ड कर सकते हो, वरना यूट्यूब पे क्लासेस चल ही रही हैं तो यहाँ से भी आपको बहुत कुछ सीखने को मिल ही रहा है। स्पेशल क्लासेस में भी बहुत कुछ सीखने को मिलता है, तो बहुत सारी चीज़ें फ्री भी हैं, कुछ चीज़ें पेड भी हैं, स्ट्रक्चर्ड वे में सारी चीज़ें करना चाहते हो तो Unacademy plus ज्वाइन करके अपनी पूरी तैयारी कर सकते हो। So that's it guys, that's my time. आपसे मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।